Hello everyone, Pathak's Adda पे एक बार फिर से स्वागत है आपका। चलिए स्टार्ट करेंगे आज की क्लास और आज हम पढ़ेंगे बीपीएससी के प्रीवियस ईयर की क्वेश्चन, जिसमें हम साइंस डिस्कस कर रहे थे और ये आज का आठवां क्लास है। इससे पहले हमने सात क्लास को डिस्कस किया है, तो जिन लोगों ने नहीं देख रखा है जाके ज़रूर देखिए ताकि आपके एग्जाम से एक भी क्वेश्चंस छूटे ना। तो चलिए स्टार्ट करेंगे आज के क्वेश्चंस के साथ। आज का पहला प्रश्न है, the age of oldest rock system is confirmed by. सबसे पुराने रॉक सिस्टम की उम्र की पुष्टि किसके द्वारा किया जाता है? हमारे पास ऑप्शन है क्रिप्टन और आर्गन मेथड के द्वारा, कार्बन फोर्टीन मेथड के द्वारा, रेडियम सिलिकॉन मेथड के द्वारा, फिर आता है यूरेनियम और लेड मेथड के द्वारा। पांचवा ऑप्शन है नन ऑफ the above और मोर देन वन। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा, ये जो होता है oldest rock system, geological rock system जिसको बोलेंगे, उसका जो पता लगाया जाता है एज का, वो क्रिप्टन आर्गन मेथड के द्वारा भी पता लगाया जा सकता है और यूरेनियम और लेड मेथड के द्वारा भी पता लगाया जा सकता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा पांचवा ऑप्शन मोर देन वन सही जवाब है। वहीं पे कार्बन फोर्टीन मेथड, जिसको कार्बन डेटिंग मेथड के नाम से भी जाना जाता है, वो किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है? वो प्राचीन पेड़ पौधे और जीव जंतु की आयु का पता लगाने के लिए कार्बन फोर्टीन मेथड का यूज़ किया जाता है। अब यहाँ पे रॉक सिस्टम की बात आई है तो वर्ल्ड के अंदर सबसे पुराना जो रॉक सिस्टम है वो कौन सा है? तो वो है आपको आर्चियन, आर्चियन रॉक सिस्टम, जिसको प्री कैम्ब्रियन रॉक के नाम से भी जाना जाता है और ये भारत के अंदर पुराना रॉक के नाम से जाना जाता है। इसका पार्ट इंडिया के अंदर कहाँ कहाँ प्रेजेंट है? तो आरावली माउंटेन रेंज में भी ये पुराना वाला रॉक सिस्टम प्रेजेंट है। कुछ प्रायद्वीपीय जो भारत का पार्ट है डेक्कन पठारी, उसमें भी ये प्रेजेंट है और नॉर्थ ईस्ट के कुछ पार्ट में ये पुराना रॉक सिस्टम अवेलेबल है। वहीं पे भारत का सबसे पहला जो मेटामॉर्फिक सेडिमेंट्री रॉक सिस्टम है वो कहाँ पर है? तो वो कर्नाटका के अंदर एक धारवाड़ जगह है, वहीं पे first sedimentary rock system India का मौजूद है। अब यहाँ पे कुछ एलिमेंट के नाम को डिस्कस किया गया है, तो क्रिप्टन, क्रिप्टन जिसका सिंबल होता है के आर, इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है? थर्टी सिक्स। और ये किस ग्रुप का एलिमेंट है? तो ये एटीन ग्रुप का एलिमेंट है और ये एक नोबेल गैस भी है जो किसी के साथ रिएक्शन नहीं करता है। आर्गन भी नोबेल गैस है, ग्रुप एटीन एलिमेंट है और इसका एटॉमिक नंबर एटीन होता है। यूरेनियम का एटॉमिक नंबर नाइन्टी टू होता है। वहीं पे पीबी जिसको लेड बोलते हैं उसका एटॉमिक नंबर एटी टू होता है। तो I hope ये क्लियर हो गया, इस क्वेश्चन से सारे बातें स्पष्ट हो गई होगी आप लोगों के सामने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। आज का अगला प्रश्न है एयर is a, option से हमारे पास कंपाउंड है, मिक्सचर है, एलिमेंट है, इलेक्ट्रोलाइट है। पांचवा ऑप्शन है नन ऑफ the above और मोर देन वन। तो वायु क्या है? गैसों का मिश्रण है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन टू। वायु के अंदर कौन से कौन से गैस प्रेजेंट हैं? तो सबसे पहले जो मैक्सिमम, जो हाईएस्ट अमाउंट में प्रेजेंट है उसका नाम है नाइट्रोजन, और वो कितने प्रतिशत में वायुमंडल के अंदर है? तो वो अठहत्तर दशमलव जीरो आठ प्रतिशत में मौजूद है। वहीं पे ऑक्सीजन सेकेंड मोस्ट जो परसेंटेज में प्रेजेंट है वायुमंडल के अंदर, वो लगभग इक्कीस परसेंट मतलब बीस दशमलव नौ पाँच परसेंट के मात्रा में प्रेजेंट है। वहीं पे कार्बन डाइऑक्साइड जिसके कारण फोटोसिंथेसिस होता है ग्रीन प्लांट में, वो आपको zero point zero three percent present है। और हाइड्रोजन भी वायुमंडल के अंदर है और वो लगभग ज़ीरो दशमलव ज़ीरो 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 पाँच प्रतिशत है। कुछ हेलोजन्स नोबेल गैस भी प्रेजेंट हैं, उसको हम यहाँ पे देखेंगे। एक होता है आपको हीलियम, और हीलियम जो कि सनलाइट के अंदर हाइड्रोजन के साथ साथ मौजूद होता है, हीलियम भी zero point zero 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 five percent amount में प्रेजेंट है। नियॉन भी प्रेजेंट है और जेनॉन और क्रिप्टन, ये सारे के सारे गैस वायुमंडल में प्रेजेंट हैं, बट सबसे ज़्यादा जो क्वांटिटी है नाइट्रोजन का है। तो ये क्वेश्चन का राइट आंसर एयर एक मिक्स, मिक्सचर है, उसमें मिक्सचर भी दो प्रकार का होता है, एक होमोजीनस मिक्सचर और एक हेट्रोजीनस मिक्सचर। हेट्रोजीनस मिक्सचर में क्या होता है, जब दो एलिमेंट एक डेफिनेट रेशियो में ऐड होते हैं तो उस मिक्सचर को हम बोलेंगे हेट्रोजीनस मिक्सचर। वहीं पे होमोजीनस मिक्सचर की बात जहाँ पे आएगी, यहाँ पे कोई डेफिनेट अमाउंट में कोई भी एलिमेंट ऐड नहीं होगा, किसी का अमाउंट फिक्स नहीं होगा। इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल आपको आइस हो सकता है और इसका डेफिनेट रेशियो एब्सेंट होता है। और ये हो गए आपको होमोजीनस मिक्सचर के बारे में। अब क्वेश्चंस में कंपाउंड के बारे में दे रखा है, तो कंपाउंड किसको कहेंगे? जब दो एलिमेंट, दो एलिमेंट जब आपस में ऐड होगा तो वो एक कंपाउंड बनाता है। एग्जाम्पल क्या हो गया, जब हम H2 को ऑक्सीजन के साथ means two atom of hydrogen जब वन एटम ऑफ ऑक्सीजन के साथ ऐड होगा तो ये एक कंपाउंड बनाएगा जिसको हाइड्रोजन ऑक्साइड कहेंगे, डाई हाइड्रोजन ऑक्साइड कहेंगे। तो ये कंपाउंड हो गया। फिर आपको आता है एलिमेंट। एलिमेंट किसको बोलेंगे? तो सिंपलेस्ट जो केमिकल सब्सटेंस होता है, एक, एक प्रकार के होते हैं पीरियोडिक टेबल के अंदर, वो सारे के सारे एलिमेंट कहलाएँगे। इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है? ऑप्शन में दे रखा है। तो इलेक्ट्रोलाइट होता है, ये एक प्रकार का कंपाउंड होता है जो क्या आयन प्रोड्यूस करता है, ठीक है, किसी भी इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में, और वो डिसॉल्व होता है उसी सॉल्यूशन के अंदर। जब किसी सॉल्यूशन के अंदर ये इलेक्ट्रोलाइट डिसॉल्व होगा तो वो आयन प्रोड्यूस करेगा। तो ये इलेक्ट्रोलाइट से रिलेटेड बातें हो गए। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, which of the following is the biggest reservoir of non conventional energy? गैर पारंपरिक ऊर्जा का सबसे बड़ा भंडार कौन सा है? ऑप्शन में हमारे पास है सौर ऊर्जा, फिर आता है ज्वारीय ऊर्जा जिसको टाइडल एनर्जी कहेंगे, फिर आता है एटॉमिक एनर्जी, ये नहीं होगा, फिर आता है जियो थर्मल एनर्जी। तो सबसे बड़ा जो गैर पारंपरिक ऊर्जा का स्रोत है वो क्या है? सौर ऊर्जा। और भारत के अंदर लगभग ये पाँच हज़ार ट्रिलियन पर किलोवाट ये इंडिया के अंदर एक साल में होता है। सौर ऊर्जा से एनर्जी हम लोगों को मिलता है। और ये जो नॉन कन्वेंशनल एनर्जी है जिसको हम रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी भी कहेंगे, और ये कौन से कौन से होते हैं? तो एक आपको सोलर एनर्जी हो गया, फिर दूसरा टीडीएल एनर्जी भी हो गया, और तीसरा एक होता है विंड एनर्जी जिसको हम बोलेंगे पवन ऊर्जा। ये भी non conventional form of energy है। वहीं पे रिन्यूएबल सोर्स का जब यहाँ पे बात आया तो मिनिस्ट्री ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी और पावर कौन है? तो हमारे ही बिहार के कौन है? आर के सिंह, जो कि आरा के सांसद हैं, वो मिनिस्ट्री ऑफ पावर और रिन्यूएबल एनर्जी हैं। वहीं पे कन्वेंशनल एनर्जी की बात आएगी तो कन्वेंशनल एनर्जी किस चीज़ पे बेस्ड होता है? वो फॉसिल फ्यूल पे बेस्ड होता है और वो फ्यूचर में जाके समाप्त हो सकता है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा सोलर एनर्जी राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है bill of electricity consumption based on measuring of. मापन के आधार पर बिजली का खपत का बिल किस चीज़ में होता है? तो वो आपको वाट में प्रेजेंट होता है, जो कि पावर का यूनिट है, ठीक है, इलेक्ट्रिक पावर का यूनिट है जिसको वाट कहते हैं। वहीं पे वोल्टेज का जो यूनिट होता है वो वोल्ट होता है, और वोल्ट किसका किसका यूनिट होता है? तो वो होता है आपको विभवांतर या इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का या इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स का। वहीं पे ओम, ओम किसका यूनिट होता है? तो ये प्रतिरोध का यूनिट होता है जिसको रेसिस्टेंस कहते हैं। एम्पियर इलेक्ट्रिक करंट जिसको विद्युत धारा हिंदी में कहते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा पहला ऑप्शन वाट।
अगले क्वेश्चन को देखेंगे, what is laughing gas. Laughing gas क्या है? लाफिंग गैस का फॉर्मूला क्या होता है? एन टू ओ, और इसका यूज़ किया जाता है आपको, अ, डॉक्टर्स के द्वारा डेंटिस्ट्री में, फिर एनेस्थीसिया देने के वक्त में भी इसका यूज़ किया जाता है। वहीं पे ऑप्स-, तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा नाइट्रस ऑक्साइड, इसका सही जवाब है। वहीं पे नाइट्रिक ऑक्साइड ऑप्शन में दे रखा और इसका यूज़ होता है ब्लड डाई-, बॉडी का डायलेशन में, और ये ब्लड वेसल को क्या करता है, कंस्ट्रिक्ट कर देता है, नैरो करता है, ठीक है। वहीं पे नाइट्रस, नाइट्रोजन पेंटा ऑक्साइड का यूज़ किस चीज़ के लिए होता है, तो ऑक्सीडाइजर के रूप में होता है हाई फ्यूल रॉकेट के अंदर। ये क्वेश्चन खत्म हो गया। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, which of the following is the heaviest metal. निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु कौन सा है? ऑप्शन है हमारे पास तांबा, कॉपर, यूरेनियम, फिर आता है एल्युमिनियम, फिर आता है सिल्वर। पांचवा ऑप्शन है नन ऑफ द अबव और मोर देन वन। इस प्रश्न का सही जवाब होगा यूरेनियम सबसे भारी, अ, धातु है। वैसे अगर देखा जाए आमतौर पर पूरे धातु जितने भी हैं इन, पूरे वर्ल्ड के अंदर, उसमें सबसे ज़्यादा जो हैवीएस्ट मेटल है उसका नाम है ऑस्मियम, जो कि प्लूटोनियम ग्रुप का एक मेटल है। तो यहाँ पे ऑप्शन में अगर पूछा जाए तो ये यूरेनियम होगा। और यूरेनियम का यूज़ कहाँ कहाँ पे होता है, तो यूरेनियम का यूज़ न्यूक्लियर रिएक्टर में फ्यूल के रूप में किया जाता है। न्यूक्लियर वेपन बनाने में भी यूरेनियम का यूज़ किया जाता है। और यूरेनियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है, 92, और इसके बहुत ज़्यादा आइसोटॉप प्रेजेंट होते हैं। फिर आपको आता है ऑप्शन में है आपको एल्युमिनियम, और ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है ये किस, अ, फैमिली का एलिमेंट है, तो एल्युमिनियम, एल्युमिनियम एक बोरोन फैमिली का एलिमेंट है। और ये किस ग्रुप का एलिमेंट है, तो ये थर्टींथ ग्रुप का एलिमेंट है या थर्ड ए भी कह सकते हैं। वहीं पे ये तीसरे, ये सॉरी हाँ, ये तीसरे आवर्त का या पीरियड का एलिमेंट है। ये एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। फिर वहीं पे आपको आता है सिल्वर, तो सिल्वर का जो केमिकल नेम है असली वाला उसका क्या नाम है, तो इसको बोलते हैं अगुमेंटम। इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, 47। हिंदी में चांदी कहते हैं, सभी लोगों को पता है। और ये जो होता है आपको ग्रुप ग्यारहवें ग्रुप का एलिमेंट है या वन बी भी कह सकते हैं, और ये पांचवें पीरियड या आवर्त में प्रेजेंट है। ये एक ट्रांजिशन मेटल कहलाता है। वहीं पे गोल्ड का एटॉमिक नंबर कितना होता है, तो 79, और इसके सिंबल को ए यू कहते हैं। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन है permanent hardness of water is due to.
पानी की अस्थायी कठोरता किसके कारण होती है? ऑप्शन है हमारे पास कैल्शियम कार्बोनेट के द्वारा। कैल्शियम कार्बोनेट का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? सी ए सी ओ थ्री। फिर आता है chloride and sulphate of calcium and magnesium. तो इसका जो सही जवाब होगा सातवें प्रश्न का ऑप्शन नंबर दो सही जवाब है। ये परमानेंट हार्डनेस इसी के द्वारा होता है। क्लोराइड जो होते हैं वो क्या करता है, साल्ट के अंदर मौजूद होता है, किसके रूप में? कैल्शियम और मैग्नीशियम के रूप में। और इसको रिमूव, परमानेंट हार्डनेस को रिमूव कैसे किया जा सकता है? तो इसको ट्रीट करेंगे हार्ड वाटर के साथ, उसके साथ में वॉशिंग सोडा जिसका फॉर्मूला हो जाएगा N A two C O three को यूज़ करेंगे तो इसका हार्डनेस ख़त्म हो जाएगा। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा सातवें प्रश्न का ऑप्शन नंबर दो। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है blood group of universal donor is. Universal donor जो होते हैं उसके ब्लड ग्रुप क्या होते हैं? ऑप्शन है हमारे पास ए, ए बी, फिर आता है ओ, फिर आता है बी, पांचवा ऑप्शन है नन ऑफ द अबव और मोर देन वन। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा तीसरा ऑप्शन सही जवाब है ओ। ओ जो होता है उसके अंदर आपको एंटीजन, एंटीजन नहीं प्रेजेंट होता है, इसलिए ये सभी को ब्लड दे सकता है। वहीं पे ए बी, ए बी वाला ब्लड ग्रुप सभी से ले सकता है, इसलिए इसका नाम क्या है? यूनिवर्सल एक्सेप्टर। और ये सबसे क्यों ले सकता है? तो इसके अंदर एंटीबॉडी प्रेजेंट नहीं होता है, तो ये सभी का ले सकता है। वहीं पे अब ब्लड ग्रुप की यहाँ पे बात आई है तो क्वेश्चन आता है ब्लड ग्रुप के फादर जनक कौन कहे जाते हैं? तो उनका नाम है कार्ल लैंड स्टीनर। ये father of blood group system in India है, सॉरी ब्लड ग्रुप सिस्टम कहलाते हैं। फिर आता है एक father of blood, father of blood circulation, ये किनको कहा जाता है? तो एक साइंटिस्ट हुआ करते थे विलियम हार्वे। विलियम हार्वे को फादर ऑफ ब्लड सर्कुलेशन कहा जाता है, उन्होंने उसकी खोज करी थी। फिर आता है पांच, अगले प्रश्न को देखेंगे। अगला प्रश्न है नौवां, और according to the present evidence origin of life on earth is started about. <clears throat> वर्तमान प्रमाणों के अनुसार पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति किसके बारे में शुरू हुई है? आ, ये कब शुरू हुई है ये होगा। तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन में देखेंगे ट्वेंटी थाउजेंड ईयर्स एगो, बीस हज़ार साल पहले नहीं, दो लाख साल पहले, यही सही जवाब है। तो इस प्रश्न का सही जवाब दूसरा ऑप्शन होगा। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, which edible plant has maximum protein, किस खाद्य पौधे में सबसे अधिक मात्रा में प्रोटीन मौजूद होता है? ऑप्शन है हमारे पास ग्राम, फिर आता है पीस जिसको मटर कहते हैं, फिर आता है सोयाबीन या तूर, पांचवा ऑप्शन है नन ऑफ द अबव और मोर देन वन। तो यहाँ पे जितने भी ऑप्शन हैं उसमें सबसे ज़्यादा जो प्रोटीन प्रेजेंट होता है वो सोयाबीन के अंदर, तीसरा ऑप्शन सही जवाब है। अब सोयाबीन की बात आई है तो फसल दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है रबी फसल, एक होता है खरीफ फसल। रबी क्रॉप, देखिए खरीफ फसल क्या होता है, ये रेनी सीजन में इसको ग्रो किया जाता है, रोपा जाता है और हार्वेस्टिंग इसका विंटर सीजन में होता है। उसी के जस्ट अपोजिट में रबी क्रॉप का जो रोपण होगा वो विंटर सीजन में होगा और इसका हार्वेस्टिंग अप्रैल मई के मंथ में होता है। तो इसको रबी क्रॉप कहेंगे। रबी क्रॉप का एग्जाम्पल आप रोटी ले लो, वीट ले लो, जौ ले लो, फिर आपको ग्राम आ गया, पीस आ गया, ये सारे के सारे रबी क्रॉप्स हो गए। वहीं पे खरीफ क्रॉप्स में आपको सोयाबीन आएगा। तो सोयाबीन एक खरीफ क्रॉप है। सोयाबीन से बात आई, सबसे मैक्सिमम अमाउंट में सोयाबीन कहाँ पाया जाता है भारत के अंदर, तो ये मध्य प्रदेश के अंदर पाया जाता है और मध्य प्रदेश को सोया प्रदेश के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट आता है यहाँ पे सोयाबीन के अंदर प्रोटीन कितने अमाउंट में प्रेजेंट होता है, तो ये आपको 40 से 42 प्रतिशत इसमें प्रोटीन होता है। वहीं पे तूर के अंदर लगभग 21 प्रतिशत प्रोटीन होता है और पीस के अंदर 22 प्रतिशत प्रोटीन प्रेजेंट होता है और दाल में 21 परसेंट प्रोटीन मौजूद होते हैं। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, soil erosion can be checked by, मृदा अपरदन को किसके द्वारा रोका जा सकता है? ऑप्शन है ओवर ग्रेजिंग, नहीं इससे तो और बढ़ जाएगा, डिफॉरेस्टेशन इससे भी बढ़ जाएगा, एफॉरेस्टेशन इसका राइट आंसर है, इंक्रीजिंग नंबर ऑफ बर्ड्स इसके कारण भी बढ़ जाएगा। पांचवा ऑप्शन तो नहीं ही होगा, तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर थ्री सही जवाब है। मृदा अपरदन के और कुछ रीजन है उसके द्वारा उसको रोका जा सकता है। एक तो प्लांटेशन करेंगे माउंटेन वाले एरिया में तो इससे रोका जा सकता है मृदा अपरदन। फिर आता है काउंटर प्लोइंग करेंगे उससे भी रुकेगा। फिर एक आता है स्ट्रिप क्रॉपिंग, इसके द्वारा भी मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। अगला एक हो सकता है आपको इरिगेशन का सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे, मीन सिंचाई का, और फर्टिलाइज़र का एक जो परफेक्ट अमाउंट होगा उसमें यूज़ करेंगे तो मृदा अपरदन में वो सुधार हो सकता है। तो ये क्लियर हो गया, इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर तीन होगा। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है ocean appears blue due to, option से हमारे पास महासागर नीला दिखाई देने के कारण क्या है, तो महासागर के अंदर आकाश का जो परावर्तन होता है, प्रकाश का परावर्तन, हाँ आकाश का परावर्तन होगा जिसके कारण जलों के कणों द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन होगा। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर दो सही जवाब है। इसमें क्या होता है देखिए, स्कैटरिंग, स्कैटरिंग जो होता है जिसको क्या कहते हैं हिंदी में, प्रकीर्णन। प्रकीर्णन जो होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है तरंग दैर्ध्य के, तरंग दैर्ध्य जिसको लैम्डा से डिनोट किया जाता है, वेवलेंथ जिसको बोलते हैं इंग्लिश में। और इसमें ब्लू लाइट का जो वेवलेंथ होता है वो सब बहुत कम होता है, इस कारण से ये स्कैटर कर जाता है। तो इसका सही जवाब ऑप्शन दो होगा। अगले क्वेश्चन को देखेंगे।
अगला प्रश्न है, dew is not formed in turbulent night because, अशांत रात में ओस नहीं उत्पन्न होता है, तो इसके क्या रीज़न है? ऑप्शन है हमारे पास, the rate of evaporation is greater, low moisture in air, temperature is high, sky is not clear, फिर आता है नन ऑफ द अबव और मोर देन वन। तो इस प्रश्न का सही जवाब जो होगा, इसमें वाष्पीकरण का जो दर होता है अशांत रात्रि में वो अधिक होता है, जिसके कारण ओस का फॉर्मेशन नहीं होता है। तो इसमें क्या होता है, जितने भी वो ओस कण होते हैं, वेपर मौजूद होते हैं, वो सारे के सारे इवेपोरेट हो जाते हैं। और दूसरा रीज़न ये भी है कि उस वक्त में अशांत रात में जो विंड का स्पीड होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, जिसके कारण ओस का फॉर्मेशन नहीं हो पाता है। इसी पॉइंट से रिलेटेड एक क्वेश्चन यूपीएससी, यूपीएससी 2019 में पूछा गया था कि जब क्लाउडी रात होता है उसमें ओस का फॉर्मेशन नहीं होता, क्यों? तो देखिए क्लाउडी रात के अंदर क्या होता है, जितने भी पेड़ पौधे होते हैं वो ठंडा नहीं रहता ना, तो ठंडा नहीं होता जिसके कारण उसके अंदर ओस या पानी का जो निर्माण होता है बहुत ना के बराबर होता है। और क्लाउड के अंदर से क्या होता है, वो हीट होता है जो कि ग्राउंड पे आता है, जिसके कारण वो जितने भी पानी होते हैं वो उसका वहाँ पे जितना भी फॉर्म्ड होता है वाटर वो ख़त्म हो जाता है, सूख जाता है, जिसके कारण ओस का फॉर्मेशन नहीं होता। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो होगा ये सही जवाब हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर वन। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, according to life cycle the most important part of plant is, जीवन चक्र के अनुसार, जीवन चक्र के अनुसार पौधों का सबसे महत्वपूर्ण भाग है। ऑप्शन है हमारे पास फ्लावर, फिर आता है लिप्स, फिर आता है स्टेम, फिर आता है रूट्स। पांचवा ऑप्शन है नन ऑफ द अबव और मोर देन वन। तो पेड़ पौधे के लाइफ साइकिल के अनुसार सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है आपको वो क्या है, जड़। जड़ नहीं रहेगा तो कुछ भी नहीं रहेगा, चाहे वो पेड़ पौधा हो चाहे वो आदमी हो। जड़ बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी चीज़ के निर्माण में या फॉर्मेशन में। तो देखिए रूट से क्या-क्या बेनिफिट होगा, वो प्लांट का जो सॉइल होता है ना उसको स्टैटिक रखता है, बैलेंस रखता है। फिर इसका जो रूट का सॉफ्ट पार्ट होता है, रूट के अंदर जितने भी पार्ट होते हैं उसमें जो सबसे सॉफ्ट वाला पार्ट होता है उस वो क्या करता है, पानी को या मिनरल को एब्जॉर्ब करता है, ठीक है। और वो जो एब्जॉर्ब हुआ मिनरल और पानी है वो अपने मतलब रूट के थ्रू स्टेम में जाता है, फिर स्टेम के थ्रू लिप्स में जाता है, जिसके कारण पौधे का ग्रोथ होता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा चौथा ऑप्शन सही जवाब है।
अगले क्वेश्चन को देखेंगे, आर्चियोपेट्रैक्स क्या है? आर्चियोपेट्रैक्स ऑप्शन है हमारे पास जुरासिक काल का सबसे पुराना पक्षी, फिर आता है जुरासिक काल का रेप्टाइल, फिर आता है the reptile of Triassic period, तो रेप्टाइल तो ट्राइसिक पीरियड में था ही नहीं, तो ये ऑप्शन गलत हो गया। फिर आता है reptile of Triassic can Jurassic period, ये भी गलत हो गया। पांचवा ऑप्शन तो नहीं होने से रहा। तो आर्चियोपेट्रैक्स क्या है? एक कनेक्टिंग लिंक है। कनेक्टिंग लिंक है मीन्स इसके अंदर बर्ड के भी कुछ कैरेक्टर प्रेजेंट होते हैं और कुछ कैरेक्टर रेप्टाइल के भी प्रेजेंट होते हैं, इसलिए इसको बोलते हैं कनेक्टिंग लिंक बिटवीन टू ये ग्रुप्स। तो ये इसका जो राइट आंसर होगा, ये जुरासिक पीरियड का ओल्डेस्ट बर्ड होता है, ये एक टाइप का ओल्डेस्ट बर्ड है जो कि जुरासिक पीरियड रेप्टाइल्स का जो पीरियड था उस टाइम में हुआ करता था। इसका जो जर्मन नेम होता है उसको बोलेंगे उर्व उर्वोगेल, और मीन्स उर्वोगेल मीन्स होता है प्रिमिटिव बर्ड्स, और ये डायनासोर्स का जीनस है, ठीक है। ये फिदर्ड हुआ करता था, इस इसमें पंख हुए करते थे, और ये कनेक्टिंग लिंक है किसके किसके बीच में, तो ये कनेक्टिंग लिंक है बर्ड और रेप्टाइल्स के बीच में। अब यहाँ पे कनेक्टिंग लिंक की बात आई तो इससे रिलेटेड कुछ और पॉइंट जो कि एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। एक कनेक्टिंग लिंक होता है आपको एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स के बीच में जो कनेक्टिंग लिंक होगा, एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स के बीच में मीन्स इस दोनों का जो कैरेक्टर प्रेजेंट होगा किस ऑर्गेनिज्म में, उसका नाम है स्यूमोरिया। फिर आता है एक रिकटेसिया होता है, रिकटेसिया, रिकटेसिया कनेक्टिंग लिंक है किसका किसका, वायरस और बैक्टीरिया का। फिर अगले कनेक्टिंग लिंक को देखेंगे, कनेक्टिंग लिंक को देखेंगे प्रोटियोपेट्रस, प्रोटियोपेट्रस, प्रोटियोपेट्रस कनेक्टिंग लिंक होता है पाइसेस का और एम्फीबियंस का। वहीं पे एक होता है प्रोटो, प्रोटेरो, प्रोटेरो स्पॉन्जिया, ये कनेक्टिंग लिंक किसका किसका है, प्रोटोजोआ का। ये सारे के सारे क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। प्रोटोजोआ का कनेक्टिंग लिंक है प्रोटेरो स्पॉन्जिया और पोरीफेरा, ये कनेक्टिंग लिंक है प्रोटोजोआ और स्पॉन्ज का। वहीं पे एक आता है एक्टिनोमाइसिटिस, एक्टिनोमाइसिटिस, और ये कनेक्टिंग लिंक है आपको बैक्टीरिया और फंजाई का। बैक्टीरिया और फंजाई के बीच में जो कनेक्टिंग लिंक होता है उसको क्या कहते हैं, एक्टिनोमाइसिटिस। एक और को देख लेते हैं, एक होता है आपको बैलेंग, बैलेंग्लोसस, बैलेंग्लोसस कनेक्टिंग लिंक होता है किसके किसके बीच, इकाइनोडर्म्स और कोडेट्स के बीच में। तो ये एग्जाम्स में क्वेश्चन आ सकते हैं, मजाक मत कीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट थे इसलिए मैंने आपको डिस्कस कर दिया। इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर वन। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है एस्पिरिन इज, ऑप्शन है हमारे पास एस्पिरिन क्या होता है, एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक तो नहीं होता है। एंटीबायोटिक की खोज सबसे पहले किसने करी थी, तो वो किया था आपको अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने।
फिर आता है एंटीपायरेटिक, मीन्स ये जो बुखार से रिलेटेड जो ड्रग्स होते हैं उसको एंटीपायरेटिक ड्रग कहते हैं, और एस्पिरिन जो है वो एंटीपायरेटिक ड्रग है। वहीं पे नेक्स्ट ऑप्शन में है एंटीसेप्टिक, और ये एंटीसेप्टिक डिटोल इसका एग्जाम्पल हो सकता है, सेवलॉन इसका एग्जाम्पल हो सकता है। एंटी माइक्रोबियल ड्रग जो वायरस के कारण, सो सॉरी सॉरी जो फंगल, फंग, फंगस के कारण जो भी वो होता है या कोई चर्म रोग होता है उसमें यूज़ करेंगे एंटीसेप्टिक को। वहीं पे ट्रैंक्यूलाइजर्स, ट्रैंक्यूलाइजर्स क्या होता है, जब आपको टेंशन के कारण या नींद नहीं आती है तो उस चीज़ से रिलेटेड जो ड्रग होते हैं उसको हम बोलेंगे ट्रैंक्यूलाइजर्स। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सेकंड। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है व्हाट इज़ डिटर्जेंट. डिटर्जेंट क्या है, हिंदी भी वही है डिटर्जेंट। तो डिटर्जेंट सॉप नहीं होगा, सोप नहीं होगा, फिर मेडिसिन्स नहीं, कैटालिस्ट नहीं, कैटालिस्ट तो उत्प्रेरक होता है, ये एक्चुअली एंजाइम होता है, क्लिनजिंग एजेंट है, और इसका फॉर्मेशन हुआ था वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के टाइम में। वर्ल्ड वॉर फर्स्ट कब आया था, 1914 से लेके 19 के बीच में रहा था। और ये क्लिनजिंग एजेंट होता है क्या, डिटर्जेंट। और ये कैसे बनता है, तो डिटर्जेंट हाईली फैटी एसिड जो होता है ना वो वेजिटेबल ऑयल से निकलता है और ये इसके द्वारा ही डिटर्जेंट का निर्माण होता है। तो ये क्लियर हो गया, इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर चार। अगले प्रश्न को देखेंगे, रेडियो एक्टिव एलिमेंट एमिट क्या करता है, रेडियो धर्मी तत्व जितने भी होते हैं क्या उत्सर्जित करता है, तो वो अल्फा पार्टिकल उत्सर्जित करता है, फिर बीटा पार्टिकल भी उत्सर्जित करता है, फिर गामा पार्टिकल भी उत्सर्जित करता है, बट डेल्टा नहीं करता है। तो इसका जो सही जवाब होगा ऑल ऑफ द एबव या मोर देन वन, तो मोर देन वन होगा क्योंकि इसमें एक नहीं है। पांचवा ऑप्शन सही जवाब है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन है Dolphins are classified as, option है हमारे पास स्पाइसेस, एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स, मैमल्स। पांचवा ऑप्शन है नन ऑफ द एबव और मोर देन वन। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा डॉल्फिन्स एक क्या होता है, एक प्रकार का मैमल्स होता है, ऑप्शन नंबर चार स्तनधारी सही जवाब है। मैमल्स, डॉल्फिन जो होता है ना वो सबसे ज़्यादा जो इंटेलिजेंट मैमल होता है, वहीं पे यहाँ पे मैमल्स का एक एग्जाम्पल होता है वेल्स। और वेल्स जो होता है वो पृथ्वी का सबसे बड़ा मैमल है। वहीं पे वेल्स और ये डॉल्फिन्स दोनों एक्वेटिक मीन्स क्या कहेंगे, जलीय स्तनधारी जीव है। और इसके अंदर क्या होता है, फोर लिम्ब, फोर लिम्ब क्या होता है वो मॉडिफाइड होता है फ्लिपर के रूप में, फ्लिपर के रूप में। वहीं पे इन मैमल्स के अंदर हिंड लिम्ब जो होता है वो अब्सेंट होता है। तो ये क्लियर होगा, इस प्रश्न का सही जवाब होगा डॉल्फिन एक क्या है, स्तनधारी है। और गैंगेटिक डॉल्फिन जो कि बिहार के अंदर है, और विक्रमशिला गैंगेटिक सेंचुरी जो कि भागलपुर के अंदर है, और गैंगेटिक डॉल्फिन भारत का जलीय नेशनल एक्वेटिक एनिमल भी है। तो ये याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, when we eat mutton of goat और शिप और sheep then we are. Option है primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer, quaternary consumer, none of the above और मोर देन वन। जब हम बकरी या भेड़ खाते हैं तो हम क्या हो जाते हैं? प्राथमिक उपभोक्ता नहीं, प्राथमिक उपभोक्ता जो कि हर्बीवोर्स होते हैं, जिसको बोलते हैं शाकाहारी। और ये किस चीज़ को खाते हैं? ये पेड़ पौधे को खाते हैं या अलगा को खाएंगे या फंगस को खाएंगे, तो ये प्राथमिक उपभोक्ता हो गए। और इसका जो एग्जाम्पल होगा ये क्या हो जाएगा? ये ग्रास होपर ले लो, फिर जिराफ ले लो, ह्यूमन भी होते हैं कुछ जो शाकाहारी होते हैं, फिर आपको खरगोश ले लो, गाय ले लो, ह्यूमन हो गए, हॉर्स हो गए, ये सारे के सारे प्राइमरी कंज्यूमर होते हैं। वहीं पे सेकेंडरी कंज्यूमर जिसको हम कार्निवोर्स, कार्निवोर्स भी कहते हैं, ये मांसाहारी होते हैं एक्चुअली में, और ये या तो पेड़ पौधे भी खा सकते हैं, उसको खा के रह सकते हैं, या आ, मांस भी खा के रह सकते हैं। तो ये जो सेकेंडरी कंज्यूमर है वही ये बकरी का मांस या भेड़ का मांस खाएगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो सही जवाब है, सेकेंडरी कंज्यूमर या द्वितीयक उपभोक्ता। तो हो गए आज इतने ही प्रश्न थे। आशा करते हैं आपको आज की क्लास पसंद आई होगी, और जिन्होंने पिछले क्लासेस को नहीं देख रखा है जाके ज़रूर देखिए, क्योंकि आपको पता है जितने भी बिहार के एलडीसी के पेपर हुए थे उसमें से हमारे जितने भी क्लासेस हैं उससे मोस्टली लगभग 90% क्वेश्चंस मिलते हैं। तो आपको नहीं भरोसा है तो जाके चेक कीजिए सारे क्लासेस, क्योंकि मैंने उसको डिलीट नहीं किया है, तो चेक कीजिए और मिलाइए, फिर आपको यकीन होगा। तो चलिए, आज का वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर से सबसे पहले तो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है इस वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए, और पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए Pathak's Adda यूट्यूब चैनल के साथ। धन्यवाद।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.